जिले में बड़े पैमाने पर कोल्हुओं से गुड़ बनाने का काम शुरू हो चुका है। इन कोल्हुओं में गन्ने के रस को पकाने के लिए ईंधन की जगह प्लास्टिक और रबड़ का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो वातावरण को दूषित कर रहा है और लोगों की जान पर भारी पड़ रहा है। हालाँकि कोल्हू स्वामियों के पास गन्ने की पिराई के बाद निकलने वाली खोई ईंधन का बेहतर विकल्प है, लेकिन उसे सुखाने के झंझट से बचने के लिए और महँगे दामों से बचने के लिए प्लास्टिक और रबड़ का इस्तेमाल किया जा रहा है। वहीं रुड़की क्षेत्र के इकबालपुर, लंढोरा, झबरेड़ा, भारापुर आदि जगहों पर सैकड़ों भारापुर आदि जगहों पर सैकड़ों गन्ना कोल्हू संचालित हो रहे हैं। इन कोल्हुओं का ईंधन इन कोल्हुओं में ईंधन की जगह पर प्लास्टिक, रबड़, कूड़ा कचरा आदि इस्तेमाल वातावरण को दूषित कर रहा है। आसपास के लोग इस जहरीले गैस से परेशान हैं और संबंधित अधिकारियों की तरफ आस भरी निगाह से देख रहे हैं। वहीं स्थानीय प्रदूषण बोर्ड इस गंभीर समस्या से अनजान बने अनजान बनने का ढोंग रच रहा है। वहीं प्लास्टिक और रबड़ जलाने से निकल निकलने वाला धुआँ, जलने जलाने से निकलने वाला धुआँ, वहीं प्लास्टिक और रबड़ जलाने से निकलने वाला धुआँ जानलेवा बीमारियों की वजह बन रहा है। प्लास्टिक एवं रबड़ जलाने पर हाइड्रोसिस एवं फ्यूरोन्स रसायन, कार्बन कण, बेंजीन, आर्सेनिक, क्रोम क्रोमियम आदि पर्यावरण में फैल रहे हैं। जानकारों का कहना है कि इनमें मानव और अन्य जीवों में डीएनए खराब हो रहे हैं। यह धुआँ कैंसर, मानसिक रोग, प्रजनन क्षमता क्षीण, अस्थमा और सांस की अन्य बीमारियों का कारण बन रहा है। वहीं इस मामले में जॉइंट मजिस्ट्रेट ने कहा कि मामला मीडिया के द्वारा उनके संज्ञान में आया है, संबंधित मामले की जाँच कर कार्रवाई की जाएगी।